यहाँ तक कि आप इस ट्रैक्टर पर ऑफिशियली बोरिंग रिग डीलर भी अटैच करवा सकते हो। बहुत से ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जो अभी तक किसी भी ट्रैक्टर में नहीं आए हैं। मेरी गारंटी है कि आपने आज तक भारत में किसी भी ट्रैक्टर में ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर नहीं देखा होगा। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त rohit yadav और मैं फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल tractortv1 पर। और आज हम बात करने वाले हैं सोनालिका के CRDI वाले पैंसठ एच पी के टाइगर की, टाइगर DI पैंसठ फोर व्हील ड्राइव मॉडल। तो किसान भाइयों, ये है सोनालिका का घोड़ा पैंसठ एच पी का, बहुत बड़ा और तगड़ा सा ट्रैक्टर है ये। किसान भाइयों, ये B S four C R D I engine के साथ लेकर आई है सोनालिका इस ट्रैक्टर को। एक अच्छी कार जैसे फीचर्स मिलते हैं इस ट्रैक्टर में आपको। इस ट्रैक्टर को सोनालिका ने सभी बड़े इम्प्लीमेंट को, एप्लीकेशन को चलाने के हिसाब से बनाया है, भारी भड़कम टॉर्क के साथ। इस ट्रैक्टर से आप आराम से three bottom plough, aero tiller, round baler, power harrow, यहाँ तक कि आप इस ट्रैक्टर पर ऑफिशियली बोरिंग रिग डीलर भी अटैच करवा सकते हो। और किसान भाइयों, इस वीडियो के लास्ट में tractortv.in से एक स्कोर या नंबर मिलेगा, जिससे आपको ये समझने में काफी मदद मिलेगी कि ये ट्रैक्टर पीटीओ पावर, टॉर्क और लिफ्टिंग कैपेसिटी के मामले में अपनी कैटेगरी में कितना बेहतर है। इसलिए वीडियो को पूरा देखें आखिरी तक और जाने कितना स्कोर मिला है सोनालिका DI पैंसठ CRDI four wheel drive को tractor TV 1 से। किसान भाइयों, अब लगभग आपको सभी 50 एचपी से ऊपर के ट्रैक्टर CRDI में ही देखने को मिलेंगे, इसलिए इस ट्रैक्टर में CRDI होना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये पैंसठ एचपी की मशीन है। लेकिन इस ट्रैक्टर में आपको बहुत से ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जो अभी तक किसी भी ट्रैक्टर में नहीं आए हैं। वहीं CRDI tractor के अपने कुछ फायदे और नुकसान भी होते हैं और CRDI tractor को रखना भले ही थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड या रिक्सिला हो सकता है, लेकिन काफ़ी फ्लेक्सिबल से होते हैं ये ट्रैक्टर। बहुत सी चीज़ों में रोज़मर्रा के काम में काफ़ी सारे टॉर्क और पावर मोड मिल जाते हैं, जिन्हें आप अपनी ज़रूरतों के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो और काफ़ी डीजल की बचत भी कर सकते हो। वो कैसे, तो उसे मैं आगे बताऊंगा वीडियो में। तो चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर की। तो किसान भाइयों, सोनालिका टाइगर सोनालिका का नेक्स्ट जनरेशन ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर को मॉडर्न और नई तकनीक और न्यू जनरेशन को ध्यान में रखकर तैयार करा है सोनालिका ने इस ट्रैक्टर को। इस ट्रैक्टर में आपको हर वो चीज़ मिल जाएगी जिसे देखकर आपको फील होगा कि आप किसी मॉडर्न ट्रैक्टर को चला रहे हैं। चलिए अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के लुक्स, फीचर्स और कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया मिल जाता है इस ट्रैक्टर में आपको। लुक्स की बात करें तो किसान भाइयों, सोनालिका ने इस ट्रैक्टर को यूरोपियन मार्केट के हिसाब से तैयार करा है। सबसे पहले तो aerodynamic type modern and round edge hood profile मिल जाती है इस ट्रैक्टर की। शानदार all new metallic blue colour के साथ डुअल बैरल हेडलैम्प मिलते हैं इस ट्रैक्टर में आपको क्रोम के साथ, जो काफ़ी प्रीमियम सा फील कराते हैं देखने में। उस पर सुपर डिलक्स DRL का ट्रीटमेंट अलग से मिल जाता है, जिससे ये रात में भी काफ़ी अच्छा सा लुक देता है देखने में। वहीं हुड पर साइड में भी काफ़ी अच्छा क्रोम का ट्रीटमेंट मिल जाता है और वहीं टाइगर की बेजिंग भी थ्री डी में की गई है। ये पूरा सेटअप इस ट्रैक्टर को काफ़ी मॉडर्न और रिच लुक देता है देखने में। कहीं से भी काम धकाऊ वाला काम नहीं दिखता इस ट्रैक्टर में आपको। पर्सनली मेरी बात करूँ तो मुझे पसंद आया इस ट्रैक्टर का लुक देखने में। सबसे ज़्यादा मुझे इसका मेटेलिक कलर पसंद आया है, काफ़ी प्रीमियम सा फील होता है ये कलर देखने में। चलो अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के फीचर्स कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है सोनालिका ने अपने टाइगर के CRDI मॉडल में। तो सबसे पहले बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो किसान भाइयों, मेरी गारंटी है कि आपने आज तक भारत में किसी भी ट्रैक्टर में ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर नहीं देखा होगा। इस ट्रैक्टर में आपको बाकायदा मल्टी इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिलता है, जिसे आपने कारों में देखा होगा, सेम वैसा ही। हालांकि इसमें थोड़े फीचर्स कम मिलते हैं कार की तुलना में, लेकिन ये बहुत बड़ा और यूज़फुल चीज़ है। और इस ट्रैक्टर में आपको RPM, फ्यूल और टेम्परेचर एनालॉग टाइप में देखने को मिल जाता है। बाकी सभी चीज़ों के लिए एमआईडी डिस्प्ले दिया हुआ है। वहीं अब आपको इसमें पावरफुल डुअल बैरल हेडलैम्प के साथ कार लाइक कॉम्बिनेशन स्विच भी मिल जाता है, जिससे एक ही लीवर से आप ट्रैक्टर के headlight, upper dipper, turn indicator को बंद चालू कर सकते हो बड़े ही आराम से। तो चलिए बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की। तो किसान भाइयों, यह है open centre hydrostatic dual acting में आने वाला manually operated by steering control wheel वाला Power Steering सिस्टम। सीट और कंफर्ट की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको मिलती है four way adjustable deluxe seat with two helical coil spring suspension और साथ में hydraulic shock absorber damping control के लिए। और इसमें आपको एक्स्ट्रा वाइड फ्लैट प्लेटफॉर्म मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में आपको push type brake and clutch pedal और साइड शिफ्ट गियर लीवर के साथ। और इसकी सीट काफ़ी हाइट पर प्लेस है, जिससे ट्रैक्टर पर काफ़ी अच्छा कंट्रोल रहता है, 180 डिग्री का व्यू मिलता है और इंजन के डायरेक्ट हीट से भी आपको बचाती है ये। तो चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है सोनालिका ने अपने CRDI इंजन में। तो किसान भाइयों, ये है सोनालिका का इकतालीस जीरो सात B M B three series का सैंतालीस सौ बारह सीसी का वर्टिकल इनलाइन चार cylinder four stroke liquid cooled naturally aspirated common rail direct injection ECU control B S four diesel engine, जिसमें फ्यूल जाता है high pressure common rail electronically operated fuel injection system से, और हवा के लिए dry type dual element air filter लगा हुआ है। और वहीं इस इंजन को ठंडा बनाए रखने के लिए फोर सर्कुलेशन ऑफ कूलेंट और वाटर कूलिंग सिस्टम लगा हुआ है ओवरफ्लो रिजर्वर के साथ। और ये इंजन लगभग 2000 इंजन RPM पर चलकर पैंसठ एचपी की ताकत और लगभग दो सौ अड़सठ न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा कर देता है। और वहीं जरूरत पड़ने पर ये इंजन 25% तक का बैकअप टॉर्क भी लगा सकता है। और ये CRDI इंजन होने के कारण आपको लो और हाई पावर मोड भी मिल जाते हैं, इको, नॉर्मल और पावर तीनों ऑप्शन के साथ, जिसे आप यहाँ से कम और ज़्यादा कर सकते हो अपनी ज़रूरतों के हिसाब से। गियर बॉक्स की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको reverse forward super shuttle shift gear lever के साथ 24 गियर वाला mechanically operated combination of constant mesh gear box side shift gear lever के साथ 12 फॉरवर्ड 12 रिवर्स गियर स्पीड वाला गियर बॉक्स मिलता है। वहीं इस गियर बॉक्स के गियर पैटर्न की बात करें तो इस गियर बॉक्स में आपको चार आगे के और चार पीछे के गियर की तीन तीन स्पीड मिलेगी, जिससे आप इस ट्रैक्टर को सामने और पीछे की तरफ लगभग एक किलोमीटर प्रति घंटे से तो सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड में चला सकते हैं। वहीं क्लच की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको क्लच प्लेट की दो यूनिट मिलती है, dry friction pad and plate type clutch plate मिलती है। पहली पुश टाइप क्लच पेडल से ऑपरेट होगी जिससे ट्रैक्टर कंट्रोल होता है, और दूसरी पीटीओ के लिए जिसे आप सीट के साइड में दिए गए लीवर से ऑपरेट कर सकते हैं। पीटीओ की बात करें तो किसान भाइयों, यह है 60 एचपी की इंडिपेंडेंट पीटीओ क्लच प्लेट के साथ आने वाली 540 स्पीड की लाइव पीटीओ, जो लगभग 1670 इंजन RPM पर चलकर 540 RPM की स्पीड से घूमती है। वहीं आपको रिवर्स पीटीओ भी मिल जाती है जो 2000 इंजन RPM पर चलकर 540 RPM की स्पीड पर घूमती है। हाइड्रोलिक की बात करें तो किसान भाइयों, ये है थ्री पॉइंट लिंकेज बाईस सौ केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली कैटेगरी वन और टू की Five G exo sensing hydraulic system, open centre live ADDC type, single acting, three point toppling और 130 sensing point automatic draft and गहराई कंट्रोल वाली हाइड्रोलिक सिस्टम। बाकी आपको इस ट्रैक्टर में दो ऑक्सिलरी कंट्रोल वॉल भी मिल जाते हैं, रिवर्सिबल प्लाऊ और ट्रॉली वगैरह के लिए। वैसे तो इसमें छह ऑक्सिलरी कंट्रोल वॉल का विकल्प भी मिलता है। ब्रेक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको mechanically operated push type brake pedal के साथ आइल में डूबे हुए मल्टी डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और वहीं हैंड ब्रेक इस ट्रैक्टर में आपको pawl and ratchet arrangement type मिलता है इंडिपेंडेंट कार जैसे हैंड ब्रेक लीवर के साथ। टायर और एक्सल की बात करें तो किसान भाइयों इस ट्रैक्टर में आपको आगे मिलते हैं ग्यारह दो चौबीस आठ पी आर के tyre, heavy duty front wheel drive axle के साथ और वहीं पीछे मिलते हैं सोलह नौ तीस बारह पी आर के tyre, planetary gear with straight axle type में रियर ड्राइव एक्सल मिलता है। और इस ट्रैक्टर का वजन है लगभग छब्बीस सौ चालीस किलो, लंबाई है लगभग तेरह फुट चार इंच, चौड़ाई है लगभग छः फुट पाँच इंच, ऊंचाई है लगभग आठ फुट पाँच इंच, साइलेंसर तक व्हील बेस है लगभग सात फुट पाँच इंच और ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग एक फुट पाँच इंच। पैंसठ लीटर का डीजल टैंक इस ट्रैक्टर का और लगभग तीन से तो छः लीटर प्रति घंटे की एवरेज डीजल खपत है। इस ट्रैक्टर की कम और ज़्यादा भी हो सकती है। ये इस बात पर निर्भर करती है कि आप इस ट्रैक्टर से क्या काम करवा रहे हैं और कहाँ पर चला रहे हैं। कीमत की बात करें तो लगभग 15 लाख में पड़ता है ये ट्रैक्टर मेरे यहाँ मध्य प्रदेश में। दो साल तक की वारंटी मिलती है इस ट्रैक्टर पर, जिसे आप पाँच साल तक के लिए बढ़वा भी सकते हैं और 500 घंटे पर सर्विस इंटरवल है इस ट्रैक्टर का। अब बारी है tractortv.in के स्कोर की, तो सोनालिका सी I D S पैंसठ D I tiger four wheel drive के टॉर्क को मिलते हैं सौ में से संतानवे पॉइंट, पीटीओ पावर को मिलते हैं सौ में से अंठानवे पॉइंट, लिफ्टिंग कैपेसिटी को मिलते हैं सौ में से पंचानवे पॉइंट अगर आप बाईस सौ के जी वाला मॉडल लेते हैं तो। वहीं ओवरऑल इस ट्रैक्टर को स्कोर मिलता है tractortv.in से सौ में से पंचानवे का। तो किसान भाइयों इस ट्रैक्टर को tractortv.in से स्कोर मिला है पंचानवे का इस ट्रैक्टर की कैटेगरी की तुलना में। और किसान भाइयों ये नंबर हम आपकी सहूलियत के लिए निकालते हैं, ये कोई मापदंड नहीं है ट्रैक्टर को परखने का। ये नंबर हम हमारी निजी राय के आधार पर निकालते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। वहीं किसान भाइयों इस स्कोर को निकालने के लिए हमें बहुत मेहनत करना पड़ती है, बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है, तब जाकर कहीं ये नंबर हम निकाल पाते हैं। तो किसान भाइयों आप भी कमेंट करके बताएं कि पॉइंट स्कोर वाला सिस्टम आपको कैसा लगा, क्या आपको इससे कोई मदद मिली या फिर नहीं। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, कोई कमी हो तो सुझाव दें। और अगर आप चैनल पर नए हो तो tractor TV वन चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ट्रैक्टर और खेतीबाड़ी की मशीन के बारे में हमेशा अपडेट रहने के लिए धन्यवाद।